सब्सक्राइब किजिए मेरे चैनल को और बैल आइकन को दबाएए मेरी नए नए वीडियो को देखने के लिए हलो फ्रेंड्स वल्कम बैक टू मैं चानल आज मैं आपके साथ एक न्यू टिटोरियल शेयर करने वाली हूँ और वो टिटोरियल मैं बना रही हूँ रक्षा बंदन पर सभी बहनों के लिए तो इसके लिए मैं आपको दो तीन टिटोरियल अलग अलग वीडियो में दिखाती रहूँगे आज मैं आपके साथ पहला टिटोरियल शेयर करने वाली हूँ मैंने मेरे फेस को बहुत अच्छे से मस्टरैज कर लिया है अब मैं मेरे फेस पर प्रैमर अपलाई कर दोंगी जिससे मेरे जो भी पोर्स हैं वो मिनिमाईज हो जाएँगे एट मैं प्रैमर यूज्स कर रहे हूँ इंट एले कल प्रएप यह प्राइमर मुझे पॉर्सनली बहुत पसंद है क्योंकि इसका जो बेस है वुटता सॉफ्ट और सिलिकन बेस का है अब मैं यहां पर बीबी क्रीम यूज कर रही हूं क्योंकि मुझे जो कवरेज है वो लाइट चाहिए मुझे फुल कवरेज नहीं चाहिए तो मैं यहां पर बीबी क्रीम यूज कर रही हूं इसका कवरेज बहुत ही जगा लाइट है और बहुत नाचरल लुक देता है यह कि अब मैं मेरे फेस को डिफाइन करने के लिए क्रैल लॉन सुप्रा यूज कर रही हूं इससे ही मैं मेरे फेस के हाइलाइटिंग करूंगी और कॉंटोरिंग करूंगी जो मेरे अंडर राइड डाक सरकल्स है थोड़े से उनको मैं हाइड कर रहे हूं इससे एंड हमारे जो फेस का हाइलाइटिंग एरिया हमको बनाना है उसको मैं हाइलाइट कर जो अब अब मैं मेरे फेस की कंटॉरिंग कर दूंगी कि इस एक भी कार्ण्ट रिष्ट का जो Trans raar को connect with face क्या जो इससे हमारे पूरे ज़्यादा युझा उससे दूंगी कर देटाजित के क्युक्क शिर्णक करने पनाना इंव 1 ौए हमारे पOOM stat i को आद दू दिरू नसुनों से हमाइड बहुत ही ज़्यादा ततो इससे हमारा पि मैं आपको जो लुक चाहिए वो आप नहीं पाप आए अगर आपका फॉरहेड बड़ा है तो आप ज्यादा कंटॉरिंग पर कर सकते हूँ मेरा तो फॉरहेड छोटा है इसले में थोड़ी कम ही करती हूँ है अब मैं मेरे जो हैलाइट जरह किया है और एक शेड लाइट किया है जिससे मेरी है दिखाणा है वो अबरोस्ट है क्योंकि जब हम स्माइल वगेरा करते हैं और हमारा जो कंसीलर है वो जहां पर हमारे फेस के क्रैक्स बनते हैं वहां पर इखटा हो जाता है जो कि बहुत ही कैकी लूप देता है इसलिए आप आपके कंसीलर को तो मेक्शूर कि आप अच्छे से सेट कर ही ले थोड़ा सा लूज पावडर में मेरी लीड्स पर भी अपलाए कर लूँगे जिससे कंसीलर के क्रैक्स ना बने और मेरा आई मेकप सेट रहे जब मैंने पूरे फोसस्ती कmor और नशार के रहे स्काधीक है जल्ए यह सिंद्वा लीटन पे privi के क्रिम्या है जब मैने मेरे फूरे हैसे पर, पूरे पर koncilr और बेभी क्रीम को अपलाए कहे थो पूरे सबसक्केत निए हवी कंटूरिंग चाहिए तो आप क्रेम कंटॉररी से करें अब मैं आइमेकप स्टार्ट करने वाली हूं और आइमेकप में यूज करने वाली हूं फोरेवर्ग फिफ्टी की पैलेट और ये पेलेट बहुत ही अच्छी है, इसके कलर्स काफी प्रिग्मेंटेड हैं और सारे कलर मेरे बहुत ही फेवरेट है और आई मेकप स्टार्ट करने से पहले में मेरी अंडर आई इस्टिकी टेप लगा दूगी जिससे मेरा आई मेकप मेरी अंडर आई गिरेगा नहीं परस्ट में यहां पर मैं ब्राउन शेट पिक करके मेरी लीट्स पर डारेक्ली अपलाय कर रहे हूं एंड पिंक कलर लेकर मैं मेरी जो क्रीज लाइन पर को मैंने डीप किया है उसके आउटर पार्ट में अपलाय कर रहे हूं मैं डाक ब्राउन शेड मेरी पूरी लीड्स पर अपलाय कर रही हूं शौकेट एरिया में यह थोड़ा डाक ब्राउन शेड है हो सकते है आपको ब्लैक दिखे पड़े यह डाक ब्राउन शेड है अब मैं मेरी क्रीस को कट कर दूँँए मैं हाफ क्रीस कट कर रही हूं और इसके उपर मैं डारेक्टली टॉर्टी लागर के शेड है वो अपलाय करूँगी अब मैं थोड़ा सा और डार्क ब्राउन शेड करूँगी और इन दोनों कलर को साथ में अच्छे से ब्लैंड कर दूँग अब मैं आइलाइनर लगा दूँगी और आइलाइनर में विंग वाली ड्रॉ कर देए हूं मैं यहां पर आइलाइनर यूज कर रही हूं लिचर्स की और यह है मार्कर आइलाइनर और सच में जो लोग बिगनर्स हैं और जिनको आइलाइनर लगाना नहीं आता है उनके लिए तो यह हाईली रिकमेंडेड है और आप यानि चाहें वो शेप इससे ड्रॉ कर सकते हैं क्यो कि यह आइलाइनर मैं थोड़ी सी आगे से भी विंग वाले ड्रॉ करने वाले हूं पीछी से भी आइलाइनर मैंने लगा ली है और अब मैं sticky tape को निकालूंगे और आप देखेंगे आइलाइनर का लुक और eyeshadow का लुक इत्ता ही clean आता है मैंने आगे और पीछे दोनों तरफ से हल्का रायानर नीचे की तरफ से अंदर ले लिप लिया है अब मैं इरी वाटर लाइन पर कांजल लगाओ लगांगा अब महीं मेरे चीक्स पर बलश लगाओंगी औब बलश भी मैं फॉरेवर फिस्टी का का यूज़ कर रही हूँ इसमें से में शेड यूज़ कर रही हूँ, पिंक ब्लश लगाने से पहले आप स्माइल करें तो आपका ब्लश बहुत ही अच्छा लगेगा अब मैं मेरे फेस को हाइलाइट कर दूंगी और हाइलाइटर के लिए मैं यूज़ कर रही हूँ, आइकॉनिक लंडन से इल्यूमिनेटर अब इसको मैं फिंदर की यालप से अच्छे डैप मोशिन में ब्लैंड कर दूंगी इशरा ने मेरे ब्लाव बोन को यलोल में हाइलाइट कर दूंगी और बिंनर कॉर्णर को हीाइलाइट कर दूंगी आप देख सकते हैं मेंच्छे लियं को अच्छे से हाइलाइट कर दिया आप मुझे बताना कि आपको मेरा आई मेकप कैसा लगा कमेंट बॉक्स में दिखाओ या फिर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करो आप वीडियो को लाइक नहीं करते हो तो मुझे लगता है कि आपको मेरी वीडियो अच्छी नहीं लगी अब मैं मस्करा लगा अब मैं आइब्रोज को फिल कर दूँगी और आइब्रोज को फिल करने के लिए मैं आज पैंसल का यूज़ कर रही हूं और जब मुझे बहुत ज़्यादा हेवी लुक चाहिए होता है तो मैं आइब्रोज टैटू का यूज़ करती हूँ आर नॉर्मल ये मुझे नॉर्मल मेकप होता है मैं बीभी क्रीम यूज करूँ नहीं करना है तो मैं आईब्रापैंसिल का ही उज़े तौट ही होगी है अब मैं लिप्स्टिक लगादूंगी और लिप्स्टिक यूज करेही हो मैं हूड़ा ब्यूटी की मैंने लिप्स्टिक लगा ली है और मेने मेरा मेकप भी ओल्मोस्ट डन कर लिया है और अब मैं इस पूरे मेकप को सेट करने के लिए सेटिंग स्प्रे का यूज करूंगी और सेटिंग स्प्रे में यूज कर रही हूं रावलेशन प्रो का हि है ए अन् spur कोट थोड़ा-सद शिक करेंगे और डारेक फेस पर लगा देंगे हमद और आपको थोड़ा लोंग स्टे मेकप चैयित तो आप है ना व्यूंटी ब्लैंडर से इसको डाप भी कर सकते ऐसे से करके और कभी कभी क्या होता है ना कि हम जो छाटिंग पर लगाते हैं और फफेस पर करते हैं तो हम शेक नहीं करते हैं तो इसके वाइट स्वोट्स बन जाते फैस पर तो आप ध्यान गख्थेHeakin कि अपकाओ पर सेटिंग शेक करें और फिर अपने पर लिएंग करें यहे हमारा फ उस किलिए कर आभन करोखे एक पूछ सब्सक्राइब करें हैं और आपको ये लुक एसा लगा है शेयर करें कॉमेंट करें जानल को ओर हाँ आप मुझे ग्राम पर फॉलो कर सकते हैं और प्लीज विडियो को लाइक करें अगर आपको वीडियो अच्छी लगे झाल झाल